चलिए कुछ अलग तरीके से समझे कि pari ka bahuvachan Shabd क्या होता है और आज के इस वीडियो के अंदर आपको परी के बहुवचन शब्द के बारे में हम अच्छी से अच्छी जानकारी देंगे। आप बस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि बहुवचन किसे कहते हैं, ताकि आप परी के बहुवचन शब्द को अच्छी तरह से याद कर सकें। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि जिस शब्द के रूप से किसी व्यक्ति या वस्तु के एक से अधिक होने का बोध हो उसे बहुवचन कहते हैं। और वहीं पर अगर हम परी के बहुवचन की बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि परी एक एकवचन होता है और परी का बहुवचन शब्द परियां होता है। यानी दोस्तों pari ka bahuvachan Shabd परियां होता है और यह आपको अच्छी तरह से पता होना चाहिए और इन्हें अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि pari ka bahuvachan Shabd परियां होता है। इसके अलावा दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि परी किसे कहते हैं। परी आमतौर पर एक सुंदर और दिव्य रूप में देवी के रूप में जानी जाती है। यह भारतीय लोक कथाओं और धार्मिक भावनाओं और कथाओं में एक आदर्शी रूप से प्रस्तुत की जाने वाली महिलाएं होती हैं। इसके अलावा दोस्तों अब हम आपको एक बार फिर से बता देते हैं कि pari ka bahuvachan Shabd क्या होता है। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि परी एक एकवचन होता है और pari ka bahuvachan Shabd परियां होता है। यानी दोस्तों pari ka bahuvachan Shabd परियां होता है और इन्हें अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप नीचे दिए गए उदाहरणों का उपयोग करें, जैसे कि आज बहन एक परी जैसी लग रही है, यानी बहन यानी केवल एक महिला की बात की जा रही है, तो इसका मतलब हुआ कि परी एक एकवचन होता है। और वहीं पर लगता है कि आज सभी परियां इसी विवाह में आ गई है, यानी बहुत सारी महिलाओं की बात की जा रही है, तो इसका मतलब हुआ कि परियां एक बहुवचन शब्द होता है। तो इस तरह से दोस्तों pari ka bahuvachan Shabd परियां होता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर आपने सीखा कि pari ka bahuvachan Shabd क्या होता है। अगर आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी प्राप्त हुई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।